हर किसी का कभी न कभी खुद की गाड़ी रखने का सपना होता है। अपने परिवार के साथ बाहर जाने के लिए एक कार का मालिक होना चाहता है। लेकिन फैमिली कार को छोड़ सड़कों पर आजकल ज्यादा स्पोर्ट्स कारें लोगों को आकर्षित करती है। शायद इसी बात को जानते हुए मार्केट में 2024 और 2025 में सारे स्पोर्ट्स कार दीवानों के लिए तीन लेटेस्ट सब कॉम्पैक्ट एसयूवी लॉन्च होने वाली है। हमारे रिपोर्ट के अनुसार ये पता चला है कि फॉक्सवैगन और होंडा भी 2024 से 25 में सब 4 मीटर एसयूवी सेगमेंट को विभिन्न मॉडलों के जरिए लॉन्च करने की योजना बना रही है। आने वाले कुछ सालों में बताया जा रहा है कि जल्दी ही कॉम्पैक्ट एसयूवी गाड़ियों की बिक्री मार्केट में शुरू हो सकती है। फिलहाल तीन एसयूवी भारत में जल्दी ही 2023 तक लॉन्च होने वाली है। तो जानते कौन सी सब कॉम्पैक्ट एसयूवी लॉन्च होने वाली है। मारुति जिम्मी। मारुति की जिम्मी लाइफस्टाइल एसयूवी भारत में 2023 में लॉन्च होगी। कंपनी मिनी ऑफ रोडर के 5 डोर वर्जन के बारे में जानकारी देगी। ऐसी कारें अक्सर भारतीय सड़कों पर दौड़ती हुई देखी जाती हैं। साथ ही इस कार को ऑटो एक्सपो 2023 में ग्लोबली लॉन्च किया जाएगा। नई 5 डोर जिम्मी महिंद्रा इस श्रेणी की थार, फोर्स गोरखा और अन्य कारों को टक्कर देगी। जिमी सिएरा पर आधारित नई 5 डोर जिम्मी की लंबाई 3850 मिमी होगी, चौड़ाई 1645 एमएम और ऊंचाई 1730 एमएम होगी। साथ ही 2550 एमएम का व्हीलबेस इस कार की खासियत होगी। कुल लंबाई 300 मिमी बढ़ जाएगी क्योंकि व्हीलबेस को 300 मिमी बढ़ा दिया गया है। यह नई जिमी कार एक हल्के हाइब्रिड सेटअप के साथ 1.5 लीटर के 15 सी पेट्रोल इंजन द्वारा संचालित है। इंजन 101 bhp और 137 एनएम का टार्क पैदा करने में सक्षम है। साथ ही ट्रांसमिशन में 5 स्पीड मैनुअल और 6 स्पीड टॉर्क ऑटोमेटिक कन्वर्टर शामिल है। इसे मारुति के ऑलग्रिप प्रो एडब्ल्यूडी सेटअप के साथ भी लगाया जाएगा। Maruti YTB Toyota SUV coupe. Maruti Suzuki एक नया क्रॉसओवर विकसित कर रही है। इस कार को भारतीय बाजार में YTB नाम से लॉन्च किया जाएगा। मॉडल की यह नई कार सुजुकी के नए बलेनो प्लेटफॉर्म पर आधारित होगी। इस नए क्रॉसओवर को नेक्सा प्रीमियम डीलरशिप नेटवर्क के जरिए बेचा जाएगा। इस कार से जनवरी के महीने में ऑटो एक्सपो 2023 में पर्दा उठाया जाएगा। नई बलेनो क्रॉस को फरवरी के महीने में लॉन्च किया जाएगा। इस कार का मुकाबला Nissan Magnite, Renault Kiger, Hyundai Venue से होगा। कार में एक नया एक दशमलव शून्य लीटर बूस्टर जेट पेट्रोल इंजन होगा जो 100 bhp और 150 Nm का टार्क पैदा करेगा। इंजन में एक एकीकृत स्टार्टर जनरेटर और एक 48 वी माइल्ड हाइब्रिड UHVS सिस्टम होगा। हुंडई माइक्रो एसयूवी। हुंडई नई माइक्रो एसयूवी को 2023 के मध्य में त्योहारी सीजन से पहले भारत में लॉन्च करेगी।
कार का कोडनेम ए आई तीन सी यू वी होगा। यह नया मॉडल ग्रैंड आई दस नियोस जैसा होगा। इस कार को 2023 ऑटो एक्सपो में पेश किया जाएगा। यह कार टाटा पंच, निसान मैग्नाइट और रेनॉल्ट काइगर के बराबर होगी। साथ ही नई हुंडई एसयूवी कार के इंजन में बयासी बीएचपी और 114 एनएम का टार्क होने वाला है। ट्रांसमिशन पाँच स्पीड मैनुअल और एएमटी होगा। सब कॉम्पैक्ट एसयूवी को सीएनजी विकल्प भी मिलने की संभावना है। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई हो तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक और शेयर करें। हम और ऐसी मनोरंजक फैक्ट्स आपके लिए लाते रहेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।